हले विवान आज किस क्लास में हम लोग सीखेंगे कि इंटरनेशनल प्लेस वैलू चार्ट किस तरह का होता है इंटरनेशनल प्लेस वैलू चार्ट किस तरह से बनाया जाता है नंबर्स को किस तरह से इसमें पुट किया जाता है और इंटरनेशनल सिस्टम अफ नुमरेशन में numbers को किस तरह से लिखते और पढ़ते हैं तो चलिए शुरू करते हैं international place value chart में सबसे पहले right side से यह जो पहला period होता है यह once का period होता है उसके बाद यह thousands वाला period होता है उसके बाद यह millions वाला period होता है और यह billions वाला period है इसके आगे भी होता है trillion और उसके आगे भी होता है लेकिन हम लोगों को यही billion तक ही जानना है उसके बाद places जो आप देख रहे हैं तो places once वाला period में three places होते हैं once tens और hundreds थाउजन्स वाले period में भी तीन places है थाउजन्स तेन थाउजन्स और हंड्रेड थाउजन्स उसके बाद millions वाले period में million 10 million 100 million उसके billions वाले period में billion 10 billion और 100 billion तो इस तरह से सभी periods में तीन-तीन places होते हैं international place value chart में तो जैसा कि आप देख सकते हैं international pressure and application में हर period में तीन-तीन places है वांस वाले period में भी तीन places है 1stess 100000 वाले period में भी तीन places है 1000 1000 और Hills रहने थाउजन्स मि़िन वाले period में भी değiş्build प्लेश दाृजन्स उप्लेश है million 10 billion hundred million और उसके billion वाले period में भी तीन places है billion 10 billion और 100 billion तो आब हम लोग हम इन numbers को international place value चार्ट में फूट करेंगे, सबसे पहले यह 8 है, 1s place पे, तो यहां लिखेंगे 8 उसका 7 है, 10s place पे, 7 6 है 100, 10s place पे, 6 फिर 0 है, 1000 place पे, 0 2 है, 10,000 place पे, 2 फिर, 5 है 100,000 place पे, तो 5 और 4 है, million place पे तो 4, अब इसको हम लोग पढ़ सकते हैं 4 देखिए millions वाले period में है तो 4 million और ये तीनों नमबर यानि 520 थाउजेंड वाले period में है तो इसको एक साथ पढ़ेंगे 520 थाउजेंड उसके बाद 600 और 78 को एक साथ पढ़ा जाता है यानि 78 मतलब 10s और 1s वाले place को एक साथ पढ़ा जाता है यसलिए 7 और 8 को साथ में पाइट है यहाँ पर ये है 1s place pay to 8 Sevrt 10s प्लेसके ब सेवें फिर 0 है a rounded fest पिजरो फिर फाइब है thousand plus after for 33 000 प्ने थी जीडिए 10020 प्लेस पर और 5ell million place pay और two हो है 10 million प्लेस पर अब इसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे दिखिए मिलियन वाले प्रियेड में यहां दो नंबर है ठीक है टेन मिलियन और मिलियन यह दोनों को एक साथ पढ़ेंगे 25 million उसके जीरो है तो इसको छोड़ दिए 35 35 यह नि तीरों हम लोग पढ़ सकते हैं फिर यह वाला नंबर पूट करते हैं तो 5 है वान स्प्लेस पे फिर 0 3 4 5 7 4 6 0 5 और इस तरह सब पूट करने के बाद हम लोग इसको पढ़ सकते हैं देखिए बिलियन वाले प्रियेट में यह है फाइब बिलियन हो गया उसका दिए तिनों एक साथ पढ़ेंगे यह 64 million उसका 754 थाउजंड और 305 तो इसी तरह से इन सभी numbers को भी हम लोग international place value chart में पूट कर सकते हैं अब मैं आपको बता जाता हूँ international system of numeration में numbers को किस तरह से लिखते हैं और पढ़ते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि international place value system में हम लोग numbers को जो लिखते हैं तो हर period में 3 3 places होते हैं इसी लिए हम यहाँ तीन तीन place के बाद कॉमा पुट करेंगे ठीक है अब देखिए यह जो number है यह third period तक है यानि first period second period third period तक है तो third period मतलब millions तक गया है यानि 4,520,678 उसके बाद इस number में भी थे कैसे फॉर्थ पिरियोड तक है ठाके है इनि first second third period यहनि थर्ड प्रीयट रियटij मिलियन वाला प्रिये 25,03500 7800 उसके बाद यह देखिए यह नबबर आपका फॉर्थ पिरियोड तक है ठीक है फॉर्थ पिरियट मतलब ब्लियन वाला 1,642,178 और इसका आद यह जो नमबर है यह थर्ड पीरियड तक है थर्ड पीरियड तक है तैसलिए हम इसको पढ़ेंगे 426,877,651 तो इस तरह से इंटरनेशनल प्रेस्ट वैलु सिस्टम में नमबर्स को हम लोग पढ़ते हैं और लिखते हैं फ्रेंट्स आई होप कि यह वीडियो आपको हिल्फ लगा होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरह के इंट्रेस्टिंग और यूस्फुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राब करके बेलागा नबादें